Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. So last lecture के अंदर मैंने CLASS 9 ICSE PHYSICS का जो चैप्टर नंबर सेवन है उसके पार्ट सी की कुछ थ्योरी मैंने डिस्कस करी थी, जिसके अंदर हमने डिस्कस किया था स्फेरिकल मिरर्स के बारे में, कितने टाइप्स के होते हैं, कुछ technical terms related to the spherical mirrors, और फोकस क्या होता है, फोकल प्लेन क्या होता है, फोकल लेंथ क्या होता है, उनके बारे में हमने डिस्कस किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो कोई बात नहीं, ऊपर आपको एक आई बटन मिलेगा, वहां क्लिक कर देना और उसके रिलेटेड जो वीडियो है वो आपको वहां पे मिल जाएगी। तो चलिए आज के लेक्चर के अंदर हम स्टडी करने वाले हैं कि, अ, कैसे हम ray diagram बनाते हैं concave mirror के। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो ray diagram करने से पहले हम करेंगे कुछ convenient rays for the construction of image by the ray diagram. मतलब ये कि कुछ हम बेसिक रूल्स पहले अंडरस्टैंड करेंगे एंड, uh, उन्हीं रूल्स की हेल्प से हम अपने ray diagrams को बनाएंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहला रूल हमारा यहाँ पे ये कहता है कि सपोज कर लो कि मेरे पास एक concave mirror है लाइक this, और आप जानते हो बेटा कि ये है आपका यहाँ पर पोल और ये है आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर, राइट, और इनके बीच में होता है आपका फोकस। तो रूल नंबर वन एक्चुअली ये कहता है कि अगर एक ray of light centre of curvature से होकर मेरे मिरर से स्ट्राइक करेगी तो स्ट्राइक होने के बाद ये वापस उसी पाथ से रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी। अब मन में ये ख्याल आता है कि सर ऐसा होता क्यों है, क्या रीजन है? तो देखिए रीजंस बहुत ज्यादा सिंपल है इसका, और वो रीजन ये है कि देखिए आप अच्छी तरह जानते हैं कि कोई भी concave mirror जो है वो एक्चुअली में एक इमेजिनरी स्फीयर का पार्ट होता है, राइट, और उस स्फीयर का अपना एक सेंटर होता है जिसको बोला जाता है आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर, जो कि इस कंडीशन में यहां पर है। और ये है आपकी वो प्रिंसिपल एक्सिस जो यहां पर बनाई गई है। तो किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर अगर मुझे टेंजेंट ड्रॉ करना है तो बस एक लाइन मुझे लेनी पड़ेगी लाइक दिस, एंड उसको एक पॉइंट से टच करते हुए मैं यहां पे ड्रॉ कर दूंगा। अब मैथमेटिकली हम एक बात जानते हैं, वो ये है कि हमारा जो रेडियस होता है स्फीयर का वो हमेशा इस टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है। तो कहने का मतलब, कहने का मतलब ये है कि ये जो रेडियस है, देखिए ये सी पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक के बीच का जो रेडियस है ना, वो एक्चुअली में नॉर्मल है उस मिरर का।
और नॉर्मल क्या होता है? नॉर्मल वो होता है जो हमेशा मेरे सरफेस से क्या हो, परपेंडिकुलर। तो किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर मुझे परपेंडिकुलर बनाना है तो जस्ट उस पॉइंट को और सेंटर ऑफ कर्वेचर को आपस में टच कर दो, वो लाइन अपने आप में ही क्या होती है, एक नॉर्मल होती है आपकी। और आप अच्छी तरह जानते हो कि अगर एक रे ऑफ लाइट नॉर्मली किसी सरफेस पे फॉल करती है तो स्ट्राइक होने के बाद उसी पाथ से रिफ्लेक्ट बैक कर जाती है। And this is the reason why कि जब एक ray of light centre of curvature से निकलकर मिरर से स्ट्राइक करती है तो after striking to the mirror it reflect back to the same path और it retrace its own path. तो ये बात सिर्फ concave mirror के लिए एप्लीकेबल नहीं है, ये कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी एप्लीकेबल है। देखिए मैं आपको बताता हूं कि ये देखिए, पहली बात तो कॉन्वेक्स मिरर आपका इस तरह से दिखाई देता है, बल्जिंग आउट, और जो इसका पॉलिशिंग सरफेस है वो पीछे की तरफ होता है। ये हो गई आपकी, अ, प्रिंसिपल एक्सिस। और याद रखें कि कॉन्वेक्स मिरर के केस में जो हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर है वो राइट साइड पे होता है, लाइक दिस, और मिरर के पीछे कुछ भी हो वो हमेशा वर्चुअल ही होता है। तो अब इस कंडीशन के अंदर क्या होगा? इस कंडीशन के अंदर ये होगा कि अगर एक रे ऑफ लाइट फॉल कर रही है मेरे कॉन्वेक्स मिरर के ऊपर such that it appear to pass through the center of curvature, that means it will reflect back to the same path. अगर वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से होके जा रही है या अपीयर टू होके जाएगी, उन दोनों कंडीशन में टकराने के बाद वो हमेशा रिफ्लेक्ट बैक करता है। ये मेरा पहला रूल है। सेकंड रूल क्या है? सेकंड रूल ये है आपका कि जैसे कि मेरे पास मान लेते हैं ये है मेरा concave mirror. इस कंडीशन में अगर रे ऑफ लाइट मेरे पैरेलल है मेरे प्रिंसिपल एक्सिस के लाइक दिस, तो वो हमेशा फोकस से होके जाएगा। और इसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया है। क्या बताया था मैंने आपको? ये बताया था कि एक्चुअली में क्या होता है कि जो नॉर्मल है वो तो मैंने आपको बता ही दिया था कि सेंटर ऑफ कर्वेचर और इसके बीच में होके जाता है, ये मेरा एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है। तो ये जो लाइन है ना, हमेशा लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को ओबे करते हुए इस फोकस से पास होके जाती है। सो, इसलिए जब भी रे ऑफ लाइट मेरे पैरेलल होगी प्रिंसिपल एक्सिस के, तो वो हमेशा फोकस से होके जाएगा। तो ये बात हमेशा याद रखना। चलिए अब मैं आपके लिए कॉन्वेक्स मिरर का बना देता हूं। तो this is my convex mirror. इस कंडीशन में क्या होगा, देखिए मैंने ऐसे बिल्कुल इस तरह से मैंने बनाया, यहाँ पे पैरेलल बनाया, सेंटर ऑफ कर्वेचर आप जानते हो बेटा ये होता है आपका, ठीक है। और अगर मुझे अब इस केस में नॉर्मल बनाना है तो जस्ट मैं इन दो पॉइंट्स को, मतलब ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट एक्चुअली ज्वाइन करना होता है, तो पहले इनको ज्वाइन कर देता हूँ और थोड़ा पीछे की तरफ ऐसे एक्सटेंड कर देता हूँ मैं इसको, ठीक है। ऐसे मैंने बना दिया। अब ये मेरा एंगल ऑफ इंसिडेंस है। तो जो रे ऑफ लाइट है आफ्टर रिफ्लेक्शन वो इस तरह से चली जाएगी, but it will appear to pass through the focus that is F and of course ये एक वर्चुअल फोकस है, एक्चुअली में ये एग्जिस्ट नहीं करता। क्लियर हो गया जी। उसी तरह अगर मेरी रे ऑफ लाइट मेरे फोकस से होके जाती है, जैसे कि ये मेरा सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ये मेरा फोकस है, ठीक है, अगर एक रे ऑफ लाइट मेरे फोकस से होके जाती है तो टकराने के बाद वो पैरेलल हो जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया। तो मैं आपके कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी ये कर देता हूँ कि अब इसका मतलब क्या है, मतलब समझने की प्लीज कोशिश करना कि ये देखो ये आपका फोकस था, यहाँ पे आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर है। सो अगर सपोज कर लो कि रे ऑफ लाइट आ रही है, आ रही है सच दैट कि वो कहाँ से होके जाएगी, it appears to pass through the focus, it appears to pass through the focus, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी मेरे प्रिंसिपल एक्सिस के, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया है। बस अब एक आखिरी रूल रह गया है, जल्दी से वो भी देख लेते हैं। तो अगर मेरी रे ऑफ लाइट अब मान लो पोल पे स्ट्राइक करती है तो क्या होगा, देखिए कैसे, मैं वो भी दिखाता हूँ। ये मेरा हो गया concave का मिरर, ठीक है, थोड़ा मैं पीछे डॉटेड दिखा देता हूँ, जैसे मैंने आपको दिखाया, ये मेरा डॉटेड है यहाँ पर। अब रे ऑफ लाइट जो है वो मेरी फॉल कर रही है कहाँ पर, पोल पे। देखिए तो देखिए एक बात आप अच्छी तरह समझ लीजिए बेटा, वो ये है कि जो प्रिंसिपल एक्सिस है ना वो अपने आप में ही एक नेचुरल नॉर्मल होता है। देखिए अगर मैं इस पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करूँगा लाइक दिस, तो ये जो लाइन है ये आपका नॉर्मल है, मतलब ये एंगल ऑफ इंसिडेंस आई है, तो इसका मतलब हुआ कि लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के हिसाब से जो रे ऑफ लाइट है वो आपकी रिफ्लेक्ट कर जाएगी। अगर ये एंगल आई है तो ये आर है, ये दोनों एंगल एक दूसरे के बराबर होंगे। एंड, uh, सिमिलरली, सिमिलरली हम को, हम, uh, कॉन्वेक्स के लिए भी बना सकते हैं। देखिए जैसे मैं यहाँ पे के लिए बनाऊँगा कि अब एक रे ऑफ लाइट आई, ठीक है, पोल पे टकराई और टकराने के बाद ये इस तरह से रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगा। तो ये आपका आई है, तो ये आपका क्या होगा, आर होगा। क्लियर हो गया। सो, ये कुछ रूल्स हैं बेटा जिनके बेसिस पे हम अपने रे डायग्राम्स को बनाएँगे। तो चलिए जल्दी से अब हम रे डायग्राम बनाना भी सीख लेते हैं और ये देखते हैं कि किस तरह की जो इमेज है वो हमारी बनती है। देखिए सबसे पहले बेटा आता है कि when the object is at infinity. जब आता है ना when the object is at infinity, तो हम क्या करेंगे, देखिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मान लीजिए कि मेरे पास है एक concave mirror. अच्छा मेरी बात आपको बता दूँ कि अगर कोई इसको परफेक्टली खुद बनाना चाहता है प्रॉपर वे में तो वो कैसे बना सकता है। तो सबसे पहली बात क्या है कि आपको ना एक कंपास लेना पड़ेगा और उस कंपास का जो रेडियस है वो आप 8 सेंटीमीटर ले लेना, नहीं तो 6 सेंटीमीटर ले लेना। तो सपोज आपने क्या किया, 6 सेंटीमीटर का कंपास ले लिया, ठीक है, आपने उसका जो शार्प एंड है वो इस पॉइंट पे रख के एक सर्कल आप यहाँ ड्रॉ कर सकते हो। तो आपने क्या करना है, 6 सेंटीमीटर का रेडियस रखते हुए आपने ये एक ऐसा आर्क प्रोड्यूस करना है, जैसे मैंने आर्क यहाँ बनाया ना, वैसे आर्क आप बनाएंगे, ठीक है। अब इसका जो सेंटर होगा वो ऑब्वियस आपका पोल होगा। इस दोनों के बीच की दूरी क्या है आपकी, सिक्स सेंटीमीटर की है। बिल्कुल इसके एग्जैक्टली सेंटर पे एक पॉइंट बना दोगे तो वो आपका फोकस हो जाएगा, ये आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर हो जाएगा और यहाँ पे लाइन खींच देना। बाकी रूल्स को फॉलो करना, जो मैं यहाँ बता रहा हूं एग्जैक्टली वैसे ही आपको इमेज एक्चुअली में मिलेगी। सो देखिए, अगर तो आपका ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो इन्फिनिटी से जब रेज ऑफ लाइट आती है हमेशा पैरेलल होती है प्रिंसिपल एक्सिस के, या तो नहीं भी हो सकती। अ, अगर वो आपस में पैरेलल है और प्रिंसिपल एक्सिस के भी पैरेलल है तो उस कंडीशन में रेज ऑफ लाइट आएंगी parallel to the principal axis. और आपको मैंने क्या बताया था कि अगर वो पैरेलल हो मेरे प्रिंसिपल एक्सिस के तो वो एक्चुअली में पास करती है कहां से, वो एक्चुअली में पास करती है फोकस से। कहां से पास करती है, फोकस से। एरो बनाना मत भूलना, जहां पे आपने एरो बनाना भूल गए आपका ये ray, ray diagram जो है वो गलत हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं हमारे इमेज की। तो पहली बात तो हाईली डिमिनिश्ड इमेज है आपकी, हाईली डिमिनिश्ड आपकी इमेज है। दूसरा रियल भी है और इन्वर्टेड भी है, ठीक है। और इमेज कहां बनती है, एट फोकस। कहां बनती है आपकी, एट फोकस। क्लियर हो गया जी। अब दूसरा केस, दूसरा केस ये है कि अगर मान लीजिए रेज ऑफ लाइट आपकी इंक्लाइंड है तो क्या होगा। प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। मतलब ये कि इंक्लाइंड तो है, जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाया, मैं इसको थोड़ा ऐसे ऐसे दिखा देता हूं आपको, इस तरह से दिखा देता हूं। इंक्लाइंड तो है और बट आपस में पैरेलल है। पैरेलल होने का मतलब हुआ कि एक रे ऑफ लाइट ये भी मान लेते, चलो ये, ये है आपका, तब क्या होगा, तब बस कुछ भी नहीं, आप नीचे एक डॉटेड लाइन बनाओगे लाइक दिस, एंड, uh, ये जो है, पहले आप क्या करते हो बेटा, आपको पता ही है कि यहां पर क्या करना पड़ेगा, आपको एक नॉर्मल ड्रॉ करना पड़ेगा। ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बनाते हुए रे ऑफ लाइट आपकी यहां पर मिलेगी, यहां पर रे आई टकराई और यहां आ गई। सिमिलरली ये आई टकराई और ये आपका मीट करेगा इसी पॉइंट पर लाइक दिस, ठीक है जी। हाँ, इस केस में आपको जो आपकी इमेज है वो थोड़ी सी आपको, अ, थोड़ी सी बड़ी दिखाई देगी as compare to this particular condition. So इसका मतलब हुआ कि, अ, डा-, अ, हाँ डिमिनिश अभी भी होगी, मतलब हाईली डिमिनिश्ड मैं अभी भी बोलूंगा इसको, डिमिनिश्ड अभी भी होगी ये। साथ में देखो रियल तो है, अगर रियल होता है ना तो इन्वर्टेड होता ही होता है, और कहाँ बन रही है image? At focus. Basically focal plane है ये जहाँ पर ये बन रही है। क्लियर हो गया? आगे देखते हैं। कहता है when the object is at far distance, actually ये जो केस आपको मैंने यहाँ बताया ना, ये वही केस है एट फार डिस्टेंस वाला, ठीक है। इस कंडीशन के अंदर हमेशा याद रखना कि अगर आपस में पैरेलल हो बट प्रिंसिपल एक्सिस के ना हो तो फोकल प्लेन पे जाके वो मीट करेगा, अदरवाइज मैं आपको बता चुका हूं अब क्या होगा, ठीक है। तो ये सेकंड वाला ही है, मतलब ये वाला ये है आपका, ठीक है। नेक्स्ट कहता है when the object is beyond the centre of curvature. देखिए क्या करूँगा मैं, बहुत ही आसान है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे क्या किया, एक अपना concave mirror बना दिया, ये मेरा concave mirror हो गया यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर मेरा पोल हो गया, फोकस हो गया, सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया, और ये है बियॉन्ड की बात करते हैं। जब भी हम कोई भी ऑब्जेक्ट प्लेस करते हैं प्रिंसिपल एक्सिस पे, तो दो तरह के ऑब्जेक्ट होते हैं, एक तो पॉइंट ऑब्जेक्ट, एक होती है एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट। पॉइंट ऑब्जेक्ट को आप ऐसे स्टडी कर सकते हो जैसे कि एक छोटा सा बल्ब या एलईडी, वो हमारा एक पॉइंट ऑब्जेक्ट हो गया। ट्यूबलाइट एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है, थोड़ी लेंथ है उसकी। तो यहाँ पे हम एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट ले रहे हैं, जैसे ए बी मैंने यहाँ पे ले लिया। अब इस कंडीशन में बेटा हम दो तीन रेज बनाएँगे, चार रूल्स बताए हुए हैं, आप आराम से बना सकते हो। पहला रूल क्या था, अगर वो पैरेलल जाएगा तो कहाँ से होकर जाने को कहा था, फोकस से होकर जाएगा ना, तो ये देखिए ये आपका फोकस से होकर जाएगा लाइक दिस। दूसरा मैंने आपको कहा था कि अगर एक ray of light centre of curvature से होकर जाती है लाइक दिस, तो after striking to the mirror वो रिफ्लेक्ट बैक करती है उसी पाथ से, तो ये इस केस में आई, टकरा के वापस चली गई आपकी इमेज ऑलरेडी आपकी बन चुकी है। अगर फिर भी आपने एक तीसरी रे को शो करना ही है तो प्रिंसिपल सॉरी ये जो पोल वाला है ये आप दिखाएँगे लाइक दिस, मतलब ये ऐसे आया, टकराया, टकरा के ऐसे इसको इस पॉइंट पे मिल लिया, और यहाँ पर आपको मिलेगी आपकी A dash and B dash, ठीक है। इस केस में जो इमेज है आपकी वो है डिमिनिश्ड, ठीक है, और साथ में क्या है, रियल तो है ही है, इन्वर्टेड भी है, ठीक है, एंड लाई कर रही है between F and C, between focus and centre of curvature, ठीक हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, कहते हैं when the object is at the centre of curvature, ठीक है, कोई बात नहीं, तो जल्दी से हम बना लेते हैं। इस केस में क्या हुआ बेटा कि देखो ये मैंने यहाँ पे बना दिया, ये आपका पोल हो गया, ये आपका फोकस है और ये आपका है सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब आप क्या करेंगे, पहले एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट रख दें यहाँ पे, लीजिए ये आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया। Rays of light parallel to the principal axis focus से होके जाएगी, कोई डाउट? ये आराम से हो जाएगा। दूसरा आप अच्छी तरह जानते हो बेटा कि अगर फोकस से होके गई तो पैरेलल हो जाएगी। तो बेसिकली यहाँ पे हमें मीट करना था, यहाँ पर ये आपका हो जाता है ए डैश और ये आपका बी डैश है। एक बात जान लीजिए कि पहली बात तो ये रियल तो है ही है, रियल है तो इन्वर्टेड होगा ही होगा। अब इस बार ये होता है सेम साइज और एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, मतलब जहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट रखा होता है इमेज भी एग्जैक्टली वहीं पे बनती है। हाँ, अगर कोई कहता है सर तीसरी लाइन कहाँ से बनाऊँ, देखिए पोल हमेशा पोल होता है, पोल पे टकराओ यहीं से मीट करा दो, तो ये आपका बन जाएगा यहाँ पे, ठीक है। Next, when the object is between the center of curvature C and the focus F, बहुत ही आसान है। देखिए इसमें भी क्या करूँगा मैं कि मेरे पास यहाँ पर हो गया एक मिरर, ये मेरा मिरर हो गया। ओके, सो इस कंडीशन में यहाँ पर अगर देखूँ तो ये मेरा फोकस है, ये मेरा सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ठीक है जी। अब मेरा जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ लाई कर रहा है, सी एंड एफ के बीच में, तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर रख दिया, ये मेरा ए हो गया, ये मेरा बी हो गया। अब सबसे पहले पैरेलल फोकस से होके जाएगा, फोकस पैरेलल हो जाएगा, यहाँ पे मीट कर रहा है आपका। और तीसरा अगर आप चाहें तो पोल वाला, पोल वाला सिस्टम तो मैंने बताया हुआ है कि पोल पे टकराओ और यहाँ मीट कर दो लाइक दिस, ये ऐसे, ये पोल है ना आपका यहाँ पर, तो ये गया, टकराया, ये टकराया, रिफ्लेक्ट हुआ लाइक दिस। तो जो इमेज है वो आपकी ऐसे बन रही है, A dash and B dash. तो बेसिकली फिर से वही बात कि रियल तो है ही है, इन्वर्टेड भी है, और ये थोड़ा सा मैग्नीफाइड है बेटा, आपकी इमेज थोड़ी सी बड़ी बनती है अब ये, ठीक है। Beyond centre of curvature C आपकी इमेज बनती है। क्लियर? तो अब आगे देखते हैं। फिर हमारे पास आता है when the object is at focus F। चलिए ये भी देख लेते हैं फटाफट कैसे बनाएँगे। सबसे पहले मेरे पास लीजिए मिरर मैं यहाँ पे बना देता हूँ, ये मेरा concave mirror तैयार हो गया, ये मेरा पोल है, ये मेरा यहाँ पर फोकस आ जाएगा और ये मेरा है सेंटर ऑफ कर्वेचर। देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले मैं अपना ऑब्जेक्ट रख देता हूँ, तो ये मेरा ऑब्जेक्ट है यहाँ पर फोकस पे, ये ए है, ये मेरा बी है। तो क्या क्या करूँगा, सबसे पहली बात देखो पैरेलल फोकस से होके जाएगा, परफेक्ट।
दूसरा रे ऑफ लाइट एक्चुअली में गई सामने, but it appears to pass through the centre of curvature है, तो टकराकर एक्चुअली रिफ्लेक्ट बैक हो गई, और रिफ्लेक्ट बैक होने की वजह से ये मेरे पैरेलल हो गई इस रे के साथ, लाइक दिस। और अगर आपने तीसरी बनानी है तो देखिए मैं बार बार आपको बता चुका हूं, आप पोल वाला कॉन्सेप्ट कभी भी गलत नहीं हो सकता आपका, लाइक दिस, इस तरह से आप इसको बना सकते हैं। क्लियर हो गया? सो, अ, कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब एग्जैक्टली यही है कि ये तीनों के तीनों कहाँ पे है, ये इन्फिनिटी पे मीट करती है, मीट एंड इन्फिनिटी। सो मतलब, अ, जो इसमें इमेज है, पहली बात तो कहाँ बनती है, एट इन्फिनिटी, एट इन्फिनिटी, ठीक है। रियल है, इन्वर्टेड है, हाईली मैग्नीफाइड है, हाईली मैग्नीफाइड है। तो लीजिए सिक्स्थ वाला भी हो गया। लास्ट है ये सेवंथ वाला। इसमें कहता है कि जो ऑब्जेक्ट है वो फोकस एंड पोल के बीच में है। बहुत ही ज्यादा आसान है, देखिए क्या करेंगे। सबसे पहली बात ये कि फिर से वो मिरर बनाएँगे लाइक दिस, ये मैंने बना दिया, ये आपका हो गया concave mirror, ये आपका पोल है, फिर ये आ गया आपका सेंटर नहीं फोकस, और फिर आ गया सेंटर ऑफ कर्वेचर, जैसे मैंने बनाया आपके लिए यहाँ पे। इस बार जो ऑब्जेक्ट है ना वो इन दोनों के बीच में है, ये ए हो गया, ये आपका बी हो गया। सो स्टेप नंबर वन कि हमारे इस केस में ये आपकी रे ऑफ लाइट है, पोल पे आएगी, टकराएगी और ऐसे चली जाएगी, ठीक है जी। दूसरा केस क्या है? दूसरा केस आपका है कि मैं इसको थोड़ा सा पहले ज्वाइन कर देता हूं ताकि थोड़ा समझाना मेरे लिए आसान हो जाए। ऐसे मतलब अगर देखोगे तो क्या हुआ कि यहां से ना पहले रे ऑफ लाइट इस तरफ गई, इससे टकराया, टकराने के बाद वो रिफ्लेक्ट बैक हुआ और वो सेंटर ऑफ कर्वेचर चला गया। अभी दोनों तो डाइवर्ज है, मतलब एक दूसरे को कभी मीट नहीं करने वाली। So they appear to meet at the back, they appear to meet at the back like this, ये ऐसे मीट करेंगे और यहां पर बनेगी आपकी virtual image A dash B dash. एक बात आपने ध्यान से यहाँ पे देखी कि मैंने जो भी पीछे की तरफ बनाया है डॉटेड लाइन से ही बनाया है, प्लीज इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। सो पहली बात तो कहां बन रही है बेटा image? Behind the mirror, behind the mirror, पहली बात तो ये। दूसरा, अब ये वर्चुअल है, वर्चुअल है तो इरेक्ट भी है, इरेक्ट है तो मैग्नीफाइड भी है।
It's not erect है तो मैग्नीफाइड है, ऐसा नहीं है, देखने में मैग्नीफाइड है, ठीक है, इट इज मैग्नीफाइड इमेज। तो इस तरीके से हमारे जो ray diagrams है concave मिरर्स के वो खत्म हो जाते हैं। आई होप आपको ये ray diagram तो समझ में आ गए होंगे, राइट। फिर हमारे पास आता है बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट। पहला कहता है in case of a concave mirror the image formed can be real as well as virtual. आपने देखा ना लास्ट केस में वर्चुअल बना, वैसे बाकी सभी केसेस में रियल इमेज ही बनता है। इसमें हर टाइप की इमेज बनती है, डिमिनिश्ड इमेज भी बनती है, सेम साइज की भी बनती है और मैग्नीफाइड इमेज भी बनती है, ठीक है। इमेज का नेचर क्या होगा, उसका साइज क्या होगा, वो इस बात पे डिपेंड करता है कि ऑब्जेक्ट की पोजीशन क्या है। And the most important line कहता है image is diminished when the object is beyond the centre of curvature, but it become magnified as the object comes within the center of curvature and of same size at center of curvature. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अगर आप अपने ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी से फोकस की तरफ लेके आओगे, मतलब टुवर्ड्स द पोल आप लेके आओगे, तो जो साइज है मेरे इमेज का वो एक्चुअली धीरे-धीरे बढ़ता रहता है। पहले आपका थोड़ा बियॉन्ड सी था तो, तो, तो डिमिनिश था, सी पे रखा तो सेम साइज हो गया, सी और एफ पे रखा तो मैग्नीफाइड हो गया, एफ पे रखा तो हाईली मैग्नीफाइड हो गया, और एफ और पोल में रखा तो फिर मैग्नीफाइड हो गया। सो, सो कहने का मतलब है कि जो साइज है आपके, अ, ऑब्जेक्ट के इमेज का वो धीरे-धीरे इंक्रीज होता रहता है जैसे जैसे आप ऑब्जेक्ट को मिरर की तरफ लेके आते हो। आई होप आपको ये जो concave mirror, उसके ray diagrams, उसके ये जो इंपॉर्टेंट नोट्स हैं वो समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने स्टडी किया concave mirror के ray diagrams के बारे में। आई होप आपको अब ये समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हमें ये एक्चुअली में अपने ray diagrams बनाने हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.